इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तबाएं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी आज सुभा सुभा शीश्ट गंच गुर्द्वारा पहुँचे उन्होंने गुर्द्वारे में मत्था टेका और शर्धालूं से मुलाकात की प्रधान मंतरी बीना सेक्यूरिटी कवर के पहुँचे थे आपको पता दें कि आज गुरू टेक बहादूर का चार सोवा प्रकाश वर्ष भी है इस मौके पर पीम ने गुर्द्वारे में अरदास की इस दोरान उनके साथ दिल्ली से बीजिपी के पुरुविधायक आरपी सिंग भी मौजूद थे तो यह सुबा सुबा की तस्वीर है जब प्रधान मंतरी मोदी शीजगंज गुर्द्वारा पहुँचे गुरुतेग बहादुर की चार सुबी यह प्रकाश वर्ष है और इसी के मद्देनजर प्रधान मंतरी मोदी सुबा सुबा गुर्द्वारा पहुँचे उन्होंने शीजगंज जाकर उन्हें नमन किया और आप देख सकते हैं कि जब सुबा सुबा निकले थे तो नॉर्मल ट्राफिक थी उनके लिए कोई स्पेशल सेक्यूर्टी कवर उसका कोई इंतरजाम नहीं किया गया था और अचानकी प्रधानमंत्री मोधी आज सुबा सुबा शीजगंज गुरुद्वारे पहुँचे गुरुतेक बहादूर को शधानजली देने के लिए और साथी अरदास करने के लिए चांदी चौक के इस गुर्द्वारे पर प्रधान मंतरी मोदी बिना किसी पूर्व सूचना के पहुँचे ऐसे में मैनेजमेंट के लोगों को भी पी-एम के आने की जानकारी नहीं थी शीजगन्ज गुर्द्वारे से इंडिया टीवी रिपोर्टर संजज़ शा की ये रिपोर्ट आपको दिखाते हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी आज सुबह सुबह आचानक गुर्द्वारे पहुँचे चांदरी चौक इलाके में इस तिस गंज गुर्दवारे में प्रदान मंतरी सुबा बीना लाउल असकर के पहुँचे बीना किसी सीक्योर्टी इंतजाम के और यहाँ पे जो प्रबंदक कमेटी है उन लोगों को भी उनके आने की कोई जनकारी नहीं थी सुबा सुबा प्रदान मंतरी अपने घर से निकले बीना किसी सीक्योर्टी का कोई रूट नहीं लगाया गया था जब यहाँ पर प्रदान मंतरी पहुँचे है तकरिबान सुबा साथ मजे का वक्त था तब यहाँ लोग उनको पहचाने फिर वो अंदर गए और वहाँ पर मथा टेका चुकि आज सिख धर्म के नवे गुरु गुरुतेक बहादुर का चारसवा प्रकास दिवस है जिसके मौके पर प्रदान मंतरी यहाँ पर पहुँचे है और प्रकास उत्सव की लोगों को जो लोग मजूद थे अंदर गुर्दवारे के अंदर उ और उनको प्रकास पर की बधाई दी उनके साथ केंद्रिय शहरी विकास मंतरी हर्दियप सिंग पूरी भी साथ में थे और तक्रीबन यहाँ 20 मिनट तक प्रदान मंतरी रूके है उसके बाद यहाँ से मथा टेक कर वापिस चले गा है बीना किसी लावल असकर का प्रदान मं देख के बाद